By Rina Gupta channel पर आपका स्वागत है। आज फिर से हंड्रेड क्वेश्चन का पूरा प्रैक्टिस सेट एक लाया हूँ। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है, कान का कच्चा होना मुहावरे का अर्थ है। तो ये हो जाता है सुनी हुई बातों पर विश्वास करना, यानी कि बी हो जाएगा इसका आंसर। अगला हो जाता है क्वेश्चन दो नंबर में कह रहा है कि कलम तोड़ना मुहावरे का अर्थ है, तो इसका हो जाएगा ज़्यादा लिखना, यानी कि सी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है तीन नंबर क्वेश्चन, भई गई भई गति सांप छुछुंदर केरी लोकगीति का अर्थ क्या है? तो ये जो तीसरा का जो हो जाएगा वो दुविधा में पड़ जाना, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है चार नंबर क्वेश्चन कर रहा है, कार्य करने के बाद उसके बारे में जांच करना अर्थ वाली कहावत। तो चार का जो आंसर हो जाता है वो पानी पीकर जाति पूछना, यानी कि बी नंबर ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है पाँच नंबर क्वेश्चन कर रहा है, किसी देश के अंदर होने वाला या उससे संबंध रखने वाले के लिए एक कथन। तो इसका पाँच का जो आंसर हो जाएगा वो अंतर्देशीय हो जाता है, ए नो ऑप्शन। अगला हो जाता है क्वेश्चन छः नंबर। छः नंबर कह रहा है कि किसी समाप समास में प्रथम पद संख्यावाची तथा अंतिम पद संज्ञा हो वह है। तो छः का जो हो जाएगा आंसर वह द्विगु समास हो जाएगा, यानी कि सी नो ऑप्शन हो जाता है। द्विगु समास में जो उदाहरण जैसे ले सकते हैं त्रिफला, नवग्रह, त्रिभुवन, चतुर्भुज, ये सब द्विगु समाज में हो जाता है। इसलिए किसी समाज में प्रथम पद संख्यावाची तथा अंतिम पद संज्ञा हो तो उसको द्विगु समास कहते हैं। अगला हो जाता है सात नंबर क्वेश्चन में क्या है, मुनि श्रेष्ठ, मुनियों में श्रेष्ठ में कौन सा समास है? तो सात का जो आंसर हो जाएगा वो अधिकरण तत्पुरुष समास हो जाता है, यानी कि बी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है क्वेश्चन आठ नंबर में निम्नलिखित में से कौन सा समास नहीं है? इसमें से बताना है कौन सा समास नहीं है, तो वो इस कर्म कारक समाज, कर्म कारक समाज ये समास नहीं है। कर्म कारक समाज कोई कोई समास में नहीं आता है। अगला हो जाता है क्वेश्चन नौ नंबर में अजातशत्रु में कौन सा समास है? अजातशत्रु में कौन सा समास है? तो नौ का आंसर हो जाएगा बहुव्रीहि समास है अजातशत्रु में। <clears throat> दस में क्वेश्चन कर रहा है कि करत ब्योत में कौन सा समास है? तो दस का जो हो जाता है वो द्वंद्व समास हो जाता है करत ब्योत में। अगला हो जाता है क्वेश्चन ग्यारह नंबर में निम्नलिखित में से शुद्ध सही वर्तनी कौन सा है? इसमें शुद्ध शब्द को चुनना है। तो ग्यारह का जो हो जाएगा अनुदित, अनुदित यानी कि डी नंबर, बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा अनुदित। अगला हो जाता है क्वेश्चन बारह नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अशुद्ध गलत है? इसमें से कौन सा अशुद्ध है जो कि गलत है? तो बारह का जो जाएगा वो अस्थायित्व, ये गलत है, बी नंबर ऑप्शन में देखिए, डी नंबर ऑप्शन में देख लीजिए, ये गलत है। अगला हो जाता है क्वेश्चन तेरह नंबर में शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। तो तेरह का अत्यांक्षरी हो जाता है, अत्यांक्षरी यानी कि ए नंबर ऑप्शन में देख लीजिए शुद्ध वर्तनी वाले शब्द।
अगला हो जाता है क्वेश्चन चौदह नंबर में, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द का चयन करें। तद्भव शब्द का चयन करना है तो अमा अमावस हो जाएगा, यानी कि सी नंबर ऑप्शन में। अगला हो जाता है क्वेश्चन पंद्रह नंबर में, निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द का पहचान करें। इसमें तत्सम शब्द का पहचान करना है तो ये हो जाता है कौन, यानी कि डी नंबर ऑप्शन में कौन तत्सम शब्द में आता है। अगला हो जाता है सोलह नंबर क्वेश्चन। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से तत्सम एवं तद्भव के रूप में गलत का पहचान करें। इसमें जो है तत्सम और तद्भव के गलत के रूप में पहचान करना है तो सोलह का जो हो जाता है वो जेठ और ज्येष्ठ, यानी कि डी नंबर ऑप्शन, ये इसी का इस क्वेश्चन का आंसर होगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से तत्सम और तद्भव के रूप में गलत का पहचान करें। इसमें भी वही गलत का पहचान करना है तो सत्रह का जो आंसर होगा दुबला और दुर्बल, ये सी हो जाएगा इसका आंसर। <clears throat> अगला हो जाता है अठारह नंबर क्वेश्चन, जिस शब्द के कई सार्थक खंड हो सके उन्हें क्या कहते हैं। अठारह का क्या हो जाएगा इसका आंसर, यौगिक हो जाएगा। जिस शब्द के कई सार्थक हो सकते हैं उसे यौगिक कहते हैं। और उन्नीस में क्या आता है, परीक्षा शब्द निम्न में से किस वर्ग में आता है, परीक्षा शब्द, तो ये हो जाता है तत्सम शब्द में आता है, यानी कि ए ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है बीस नंबर में, बीस नंबर में क्या है कि वाक्य में कारक संबंधी अशुद्धियाँ को बताएं। तो बीस का जो आंसर हो जाएगा इस किताब के अंदर बहुत कुछ है, ये गलत हो जाता है। अगला हो जाता है क्वेश्चन इक्कीस नंबर में, वाक्य में कारक संबंधी अशुद्धियाँ को फिर बताना है, तो इक्कीस का जो आंसर हो जाएगा उसे कह दो कि भाग जाए, ये भी गलत है। अगला हो जाता है क्वेश्चन बाईस नंबर में, निम्नलिखित में से कौन चिन्ह संप्रदाय पर कारक का चिन्ह है, संप्रदाय कारक का चिन्ह है, तो ये हो जाता है को ए के लिए, यानी कि बी नंबर ऑप्शन इसमें आंसर होगा। संप्रदाय का अर्थ, संप्रदाय का चिन्ह यही है। <clears throat> तेईस नंबर में क्रिया से प्रभावित होने वाला कौन सा कारक उदाहरण है, तो तेईस का जो हो जाएगा कर्म कारक हो जाता है, यानी कि ए नो ऑप्शन हो जाता है कर्म कारक। अगला हो जाता है क्वेश्चन, मैं कलम से लिखता हूँ, इस वाक्य में कौन सा कारक है। चौबीस का जो आंसर हो जाएगा वो करण कारक हो जाएगा। मैं कलम से लिखता हूँ इस वाक्य में चौबीस में, तो ये करण कारक हो जाता है। अगला हो जाता है कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है पच्चीस में, तो ये हो जाता है परिषद, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है छब्बीस नंबर में हिंद हिंदी में शब्द का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है। छब्बीस का जो आंसर हो जाएगा संज्ञा, सी नो ऑप्शन हो जाएगा, संज्ञा के आधार पर होता है। अगला हो जाता है गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होता है, ये तो गिदरी हो जाता है। अगला हो जाता है क्वेश्चन अट्ठाईस में निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द बताएं। इसमें से बताना है पुल्लिंग शब्द, तो अट्ठाईस का जो आंसर होगा वो बुढ़ापा हो जाएगा, यानी सी नो ऑप्शन में। अगला हो जाता है क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्द में बहुवचन को बताएं। तो उनतीस का जो आंसर हो जाएगा वो रीतीय हो जाएगा, ये बहुवचन है, रीतीय, रीति का बहुवचन रीतीय हो जाता है। और अगला अगला में है निम्नलिखित में से बहुवचन को बताएं। तीस में भी बहुवचन बताना है, खूंटी का बहुवचन, तो तीस का जो आंसर होगा खूंटिया हो जाएगा, यानी ए नो ऑप्शन हो जाएगा इसमें। अगला हो जाता है क्वेश्चन इकतीस में निम्नलिखित शब्दों में कौन सा एक वचन में प्रयुक्त होता है। तो इकतीस का जो आंसर हो जाता है वो उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। एक वचन में प्रयुक्त सोना भी हो जाता है, चांदी भी हो जाता है, आकाश भी हो जाता है। अगला हो जाता है बत्तीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा शब्द बहुवचन में प्रयुक्त होता है। बत्तीस का देखिए तो ये हो जाता है अनेक, ये बहुवचन में प्रयुक्त हो जाता है। अगला हो जाता है तैंतीस में आंसू का बहुवचन क्या होगा, आंसू का, तो तैंतीस का जो आंसर हो जाता है वो सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, आंसुओं, यानी कि सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, कौन सा शब्द एक वचन है, वो इनमें से सभी, यानी ये जो सभी इनमें से सभी जो है वो एक वचन ही है, जैसे माता, लड़का, किताब, ये सभी एक वचन है। पैंतीसवें क्वेश्चन, हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को क्या कहते हैं। पैंतीस में जो आंसर हो जाएगा वो अघोष कहते हैं, यानी ए नंबर ऑप्शन हो जाता है, अघोष ए नंबर में। प्रत्येक वर्ण के प्रत्येक प्रथम और द्वितीय वर्ण अघोष वर्ण होता है। प्रत्येक वर्ण जो होता है उसका प्रथम और द्वितीय वर्ण जो होता है वो अघोष अघोष वर्ण होता है, जैसे को, खो, चो, छो, टो, ठो, ये सब अघोष वर्ण है जो केवल श्वास का प्रयोग किया जाता है। अगला हो जाता है छत्तीसवां क्वेश्चन, यो रो लो वो व्यंजनों को कहते हैं। छत्तीस का क्या हो जाएगा, अंतस्थ व्यंजन, यानी कि बी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है सैंतीस क्वेश्चन में कि भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं, तो सैंतीस का जो आंसर होगा वर्ण अक्षर होगा, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाएगा। अगला हो जाता है क्वेश्चन अड़तीस में निम्नलिखित वर्णों में कौन सा मूलधन ध्वनियों का उदाहरण है, तो ये हो जाता है टोठो डो ढो, यानी कि बी नो ऑप्शन हो जाएगा। अगला हो जाता है उनचालीस क्वेश्चन, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है, तो ये हो जाता है आकाश, यानी डी नो ऑप्शन हो जाएगा। और उनचालीसवें क्वेश्चन में जो दिया गया है विद्यालय में जलपान को उत्तम प्रबंध कोई त्रुटि नहीं है, कोई त्रुटि नहीं, इसमें से कौन सा त्रुटि नहीं है, तो ये जो इसमें बताना है चालीस का जो आंसर हो जाएगा वो जलपान को, ये जो सेंटेंस है इसमें से कौन सा त्रुटि नहीं है, तो ये हो जाएगा बी नो ऑप्शन।
अगला हो जाता है क्वेश्चन इकतालीस क्वेश्चन कर रहा है कि मुझे रेलगाड़ी में यात्रा करना अच्छी लगती है, कोई त्रुटि नहीं इसमें से क्या कौन सा कोई त्रुटि नहीं है, तो इकतालीस का जो आंसर हो जाएगा वो अच्छी लगती है, ये सही है। अगला हो जाता है बयालीस क्वेश्चन, अध्यापक ने आज हमारे को नया पाठ पढ़ाया, कोई त्रुटि इसमें से क्या नहीं है, तो बयालीस का जो हो जाएगा आ, हम आज हमारे को, यानी बी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है चौवालीस क्वेश्चन, झगड़ों के कारण नगर की अधिकतर दुकान आज भी बंद रही, तो तैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा, नगर की अधिकतर, नगर की अधिकतर यानी कि ये सही है। अगला हो जाता है क्वेश्चन चौवालीस में कहता है कि वह नित्य गाने की डैश करता है, वह गा, नित्य गाने को की डैश करता है, तो चौवालीस में इसमें भरना है चौवालीस को, तो ये चौवालीस में जो आंसर हो जाएगा वो वह नित्य गाने की कसरत या रियाज, बी सी दोनों, सॉरी सॉरी वह नित्य गाने का अभ्यास और रियाज, यानी कि बी नंबर और सी नंबर दोनों हो जाएगा, अभ्यास भी करता है और रियाज भी करता है, यानी कि इसका सही आंसर डी हो जाएगा, यानी डी इसका सही आंसर है, बी और सी। यानी पैंतालीस क्वेश्चन, मानव ईश्वर की डैश उत्कृति उत्कृष्ट कृति है, मानव ईश्वर की क्या उत्कृष्ट कृति है, तो पैंतालीस का जो आंसर हो जाता है वो सबसे उत्कृष्ट कृति है, यानी कि ए ऑप्शन में देखिए सबसे उत्कृष्ट कृति है। अगला देखते हैं छियालीस क्वेश्चन, पुस्तक डैश लिखी गई है, तो छियालीस का जो आंसर हो जाता है विद्वतापूर्वक, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है क्वेश्चन सैंतालीस में, आषाढ़ का एक दिन नाटक के लेखक, आषाढ़ का एक दिन नाटक के लेखक हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा मोहन राकेश, यानी कि बी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है क्वेश्चन अड़तालीस में क्वेश्चन में कहता है कि आकाशदीप कहानी के लेखक कौन हैं, तो ये जो इसका कहानी का लेखक है वो जयशंकर प्रसाद, यानी कि सी नो ऑप्शन में देखिए। अगला हो जाता है उनचास में क्वेश्चन, उनचास में कहता है कि पृथ्वीराज पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है, तो उनचास का जो आंसर हो जाएगा आदिकाल, यानी कि सी नो ऑप्शन इसमें देखिए आदिकाल की रचना है। अगला हो जाता है पचास में क्वेश्चन में कहता है निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद्र द्वारा लिखित नहीं है, प्रेमचंद्र द्वारा लिखित नहीं है, तो पचास का आंसर डी होगा मृगनयनी, मृगनयनी यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाएगा। इक्यावन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि किस कवि को प्रथम राष्ट्र कवि के रूप में जाना जाता है, तो इक्यावन का मैथिली शरण गुप्त हो जाता है, ए नो ऑप्शन हो जाएगा। अगला हो जाता है क्वेश्चन बावन नंबर में कि ओछे के प्रीत बालू की भीत का सही अर्थ बताना है, तो इसका जो आंसर हो जाता है वो न नीचों का प्रेम क्षणिक, यानी कि बी नो ऑप्शन में देखिए। अगला हो जाता है तिरपन नंबर क्वेश्चन, तिरपन नंबर क्वेश्चन कहता है तू डाल डाल में पात पात का सही अर्थ बताना है। तो तिरपन का जो आंसर हो जाता है दोनों चालक, दोनों चालाक, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाएगा, डी नो ऑप्शन। अगला हो जाता है चौवन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में से सही वाक्य का चयन करना है। तो चौवन का जो आंसर होगा जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाएगा। अगला हो जाता है पचपन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में से सही वाक्य का चयन कीजिए। तो पचपन का जो आंसर हो जाता है वो तुलसी और सूर, सी नो ऑप्शन देखिए, तुलसी और सूर क्रमशः अवधि और ब्रज भाषा के श्रेष्ठ कवि हैं, तो ये दोनों सही वाक्य है। अगला हो जाता है छप्पन नंबर क्वेश्चन, निम्नांकित वाक्यों में शुद्ध वाक्य का चयन करें। तो छप्पन का जो आंसर हो जाता है वो प्रत्येक को दो पुस्तकें दीजिए, यानी कि बी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है संतावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है। तो संतावन का आंसर सी हो जाता है, माँ को अपने पुत्र की ममता होती है, माँ को अपने पुत्र की ममता होती है, सी नो ऑप्शन सही है। अंठावन नंबर क्वेश्चन, श्री कृष्ण के अनेकों नाम हैं का शुद्ध रूप लिखिए। तो अंठावन का जो आंसर हो जाता है वो श्री कृष्ण के अनेक नाम है, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाएगा। अगला हो जाता है उनसठ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सक-, सकर्मक क्रिया का वाक्य है। तो उनसठ का जो आंसर हो जाता है बालिका निबंध लिख रही है, ये सकर्मक क्रिया का वाक्य है। साठ नंबर क्वेश्चन, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है। तो साठ का जो आंसर हो जाता है वो श्याम सोता है, ये अकर्मक क्रिया के अंतर्गत आता है। अगला हो जाता है इकसठ में कि निम्न में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। तो इकसठ का जो आंसर हो जाता है मैं पढ़ता हूँ और वह गाता है, ये संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। अगला हो जाता है बासठ में कहता है कि निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य का चयन कीजिए, मिश्र वाक्य का। तो ये हो जाता है वह कौन सा व्यक्ति है जिसने महात्मा गांधी का नाम ना सुना हो, डी नो ऑप्शन हो जाएगा। अगला हो जाता है तिरसठ में, जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता जा चुके थे। तो तिरसठ का आंसर जो हो जाएगा मिश्र वाक्य हो जाएगा, सी नो ऑप्शन। चौंसठ में क्वेश्चन में जो हो जाता है वह जाओ, वहाँ जाओ, सॉरी वहाँ जाओ का इसका क्या हो जाएगा आज्ञावाचक हो जाता है, सी नो ऑप्शन। पैंसठ में क्वेश्चन कहता है ईश्वर तुम्हें सफलता दे। तो पैंसठ का जो आंसर हो जाता है इच्छावाचक, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाता है। और छियासठ में क्वेश्चन में क्या कर रहा है, मोहन ने डैश से, डैश से देशभक्ति का संकल्प किया। तो छियासठ का जो आंसर हो जाता है दृढ़ता से, दृढ़ता से देशभक्ति का संकल्प किया, डी नो ऑप्शन। सड़सठ में क्वेश्चन युत्सु का अर्थ है, तो सड़सठ का जो आंसर हो जाएगा युद्ध करने का इच्छा, यानी कि बी हो जाता है इसका आंसर। निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है, तो अड़सठ का आंसर हो जाएगा निपट, यानी कि सी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है उनहत्तर नंबर क्वेश्चन कहता है कि पशु शब्द का विशेषण क्या है, पशु शब्द का विशेषण तो वो पाश्विक हो जाता है, यानी कि ए नो ऑप्शन में देख लीजिए पाश्विक। और सत्तर नंबर क्वेश्चन कहता है अविकारी शब्द होता है, अविकारी शब्द क्या होता है, अप-, अव्यय हो जाता है, यानी डी नो ऑप्शन हो जाता है अविकारी शब्द।
जैसे शब्द जिनमें से लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण कोई विकार नहीं आता, अब अव्यय कहलाता है, वही अविकारी हो जाता है। जैसे आज, किंतु, परंतु, अंतः, इसलिए, ये सब अविकारी शब्द है। अगला हो जाता है क्वेश्चन इकहत्तर में क्वेश्चन कहता है कि सीता जा रही थी, इस वाक्य में काल का कौन सा भेद है? तो इकहत्तर का जो हो जाता है अपूर्ण भूत, अपूर्ण भूत हो जाता है, यानी कि सी में ऑप्शन हो जाता है। बहत्तर में कहता है यथेष्ट, काफ़ी, ठीक, बस में कौन सा क्रिया विशेषण है? तो बहत्तर का जो आंसर हो जाएगा वो पर्याप्ति बोधक हो जाएगा, बी नो ऑप्शन। तिहत्तर में क्वेश्चन देखते हैं। तिहत्तर में क्वेश्चन हो जाता है जो आया है वह जो आया है सो जाएगा या ध्रुव सत्य है, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? तो तिहत्तर का जो आंसर हो जाता है वो संबंध बोधक सर्वनाम हो जाता है, सी नो ऑप्शन। चौहत्तर में देखते हैं वे तुम्हारे आदमी हैं, रेखांकित शब्द में कौन सा सर्वनाम है? तो चौहत्तर का जो आंसर हो जाएगा निश्चयवाचक सर्वनाम, यानी कि ए नो ऑप्शन हो जाएगा। पचहत्तर में क्या दिया है? नदी, पर्वत, लकड़ी, लड़की में कौन सा संज्ञा है? नदी, पर्वत, लड़की में कौन सा संज्ञा है? तो पचहत्तर का आंसर हो जाता है जातिवाचक संज्ञा, यानी बी नो ऑप्शन हो जाता है। छिहत्तर में क्वेश्चन कहता है घटक, ठंडक, शतक, सप्तक में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो छिहत्तर का जो आंसर हो जाता है वो को, यानी कि प्रत्यय को, जो लास्ट में को लगा है वो प्रत्यय हो जाता है। अगला हो जाता है सतहत्तर में क्वेश्चन, संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया हुआ है? उपसर्ग में, संस्कार में, तो ये जो सतहत्तर का में जो होगा सम हो जाएगा, यानी कि बी नो ऑप्शन में जो दिया गया है। अगला हो जाता है अठहत्तर में क्वेश्चन, कौन सा उपसर्ग आचार शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाता है? तो अठहत्तर का जो आंसर हो जाता है वो अति हो जाएगा, यानी कि बी नो ऑप्शन में देख लीजिए। उनासी में क्वेश्चन में दिया है गुणवान, धनवान, बलवान, रूपवान में कौन सा प्रत्यय लगा है? तो ये तो दिया है वान, यानी कि सी में ऑप्शन हो जाएगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन, वीर रस का अस्थायी भाव क्या होता है? अस्सी का आंसर उत्साह हो जाएगा, बी नो ऑप्शन। अगला हो जाता है इक्यासी नंबर में किस रस को रसराज कहा जाता है? तो इक्यासी का आंसर श्रृंगार रस हो जाता है, ए नो ऑप्शन। बिरासी नंबर क्वेश्चन में दिया गया है अंबर पनघट में डूब रही तारा घट उषा नगरी डैश में कौन सा अलंकार है? ये बेरासी का जो आंसर हो जाएगा वो रूपक हो जाएगा, रूपक अलंकार। तिरासी में कौन सा क्या दिया गया? एक शब्द में एक से अधिक अर्थ जुड़े हो तो कौन सा अलंकार होता है? तो तिरासी में जो आंसर हो जाएगा श्लेष हो जाएगा, यानी कि सी नो ऑप्शन में देख लीजिए। अगला हो जाता है यहाँ से चौरासी से अट्ठासी क्वेश्चन, विलोम शब्द यानी कि इसका विपरार्थक विलोम शब्द बताना है। और चौरासी का जो आंसर होगा वो हो जाएगा कल्पित, यथार्थ का हो जाता है कल्पित, सी नो ऑप्शन। और पचासी में जो अर्पण दिया है उसका हो जाएगा ग्रहण, बी नो ऑप्शन। छियासी में अनायास, अनायास दिया जो है छियासी का, उसका हो जाता है सयास, ए नो ऑप्शन। सतासी में धन जो दिया गया है उसका हो जाता है निरुजता, बी नो ऑप्शन। अगला हो जाता है अठासी, व्यष्टि का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाता है समस्त, यानी कि डी नो ऑप्शन। यहाँ से फिर नवासी से तिरानवे जो दिया गया ये पर्यायवाची शब्द को बताना है। तो नवासी में जो दिया गया वो यमुना, यमुना का जो आंसर हो जाता है वो कलिंदी हो जाएगा, बी नो ऑप्शन। अगला हो जाता है क्वेश्चन नब्बे नंबर में निरी निशित, निशित का पर्यायवाची शब्द नहीं है, इसमें से कौन सा निशित का पर्यायवाची शब्द नहीं है तो वो हो जाता है तय, ये पर्यायवाची शब्द नहीं है। जबकि रात्रि है, जनी, रजनी है और निशा है नि, निशित का पर्यायवाची शब्द। अगला हो जाता है सोनित का पर्यायवाची है, इक्यानवे में बताना इसमें कौन सा पर्यायवाची है सोनित का, तो इक्यानवे का ए हो जाएगा रक्त, यानी ए नो ऑप्शन हो जाता है। बिरानवे में क्या दिया गया है, पारावार, पार्योनिधि, रत्नाकर का पर्यायवाची, बिरानवे का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा समुद्र, ए नो ऑप्शन। चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, तिरानवे का जो आंसर हो जाता है शशिधर हो जाएगा, पर्यायवाची ये नहीं है। जबकि कलाधर, औषधीश और शशधर ये शब्द है, जबकि कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है चंद्रमा का, तो शशिधर हो जाएगा। चौरानवे नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से किस शब्द में गुण संधि है, तो चौरानवे का आंसर ये देवेंद्र हो जाएगा, यानी कि डी नो ऑप्शन हो जाता है। अगला हो जाता है पंचानवे नंबर क्वेश्चन में कि द्वापी, द्वापी का संधि विच्छेद होगा, तो पंचानवे का जो हो जाता है दो प्लस आपी, यानी बी नो ऑप्शन देखिए ये सही हो जाएगा। और छियानवे नंबर क्वेश्चन में है मनोहर शब्द में संधि है, तो छियानवे का जो आंसर हो जाएगा विसर्ग संधि, यानी कि बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ दिया गया है संतानवे से हंड्रेड तक के उत्तर गद्यांश में वर्णित तथ्यों के आधार पर होगा, यानी कि एक कहानी पढ़ लीजिए, सिर्फ हम आंसर बताएंगे, आप सब कहानी पढ़ के आंसर मेरे आंसर से चेक कर लीजिएगा। संतानवे क्वेश्चन में जाते हैं कि भारती, भारतीय मनुष्य जंगल में रहना क्यों पसंद करते हैं, तो संतानवे का आंसर जो हो जाता है वो डी हो जाएगा, इसलिए कि वे प्रकृति प्रेमी है। अंठानवे में जाते हैं गुल्म का तात्पर्य क्या है, तो अंठानवे का जो आंसर हो जाएगा झाड़ी हो जाएगा। अगला हो जाता है निन्यानवे में उपयुक्त गद्यांश निम्नलिखित में से किससे संबंधित है निन्यानवे का, तो ये हो जाता है प्रकृति प्रेम से, बी नो ऑप्शन। और सौ नंबर क्वेश्चन करा, ये सेट का आखिरी क्वेश्चन है, इस गद्यांश में सम सस्य श्यामला से क्या तात्पर्य है, ये हरी भरी फसलों वाली हो जाएगा, बी नो ऑप्शन। धन्यवाद दोस्तों, कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और ये दरोगा के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट लाया गया था और आप सबका एग्जाम 24 तारीख के, इसे ध्यान में रखते हुए कोर्स सेट लाया गया था। धन्यवाद। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरह का आपको वीडियो मिलते रहेगा। धन्यवाद।